नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh, Nirala construction YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक शानदार घर का डिज़ाइन दिखाऊंगा, एक बालकनी का डिज़ाइन दिखाऊंगा, जिससे आप बहुत ही कम पैसे में बना सकते हो और अपने घर का लुक को कई गुना तक बढ़ा भी सकते हो। चलिए पार्ट वाइज देखते हैं इस घर को। सबसे पहले बात करते हैं इसके साइड व्यू का। तो आप देख सकते हो कि सिंपल यहाँ पे बॉक्सनुमा खिड़की का डिज़ाइन है और उसके साथ साथ एक बहुत ही कम पैसा में बनने वाला जो पट्टी का डिज़ाइन है उसे भी यहाँ पे यूज़ किया गया है, जिससे आप किसी भी साइज़ के घरों में जो कॉर्नर होता है वहाँ पे इस तरीके का पट्टी डिज़ाइन लगवा सकते हो। आप आगे की तरफ भी देख सकते हैं और पीछे की तरफ भी देख सकते हो, कुछ इस तरीके का पट्टी डिज़ाइन इस घर में बनाया गया है। कलर होने के बाद काफ़ी अच्छा रिजल्ट इससे आपको मिल सकता है। तो दोस्तों ये तो था इस घर का साइड व्यू। अब चलते हैं फ्रंट व्यू की तरफ और देखते हैं कि किस तरीके से शानदार बालकनी को बनाया जा रहा है। आप देख सकते हो कि कैंटिलीवर बीम जो होता है, जिसे हम लोग आम भाषा में लटक बीम बोलते हैं, उसे स्लोप डिज़ाइन में बनाया गया है, जिससे और भी इसका खूबसूरती है वो बढ़ गया है। और ये जो छज्जा निकाला गया लगभग तीन फीट के आसपास, इसको सपोर्ट भी आप नीचे तरफ से दे सकते हो इस बीम के द्वारा। तो चलिए चलते हैं इसके ऊपर देखते हैं। तो आप देखोगे कि लगभग पाँच रद्दा यहाँ पे ईंट की जोड़ाई है वो किया गया है और इसके ऊपर प्लास्टर का जो काम है वो चल रहा है। आप देख सकते हो इस तरीका का जोड़ाई का काम यहाँ पे चल रहा है। इसके जस्ट ऊपर में आपको लगभग ढाई फीट का ऊंचा जो स्टेनलेस स्टील का रेलिंग आता है वो लगा हुआ आने वाला दिन में देखने को मिलेगा, जिससे लुक है वो इसका और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। चलिए देखते हैं कॉर्नर व्यू की आखिर इसमें कॉर्नर व्यू में किस तरीके से काम है वो किया गया है। तीन आपको कॉलम टाइप का डिज़ाइन देखने को मिल रहा है, इससे ढलाई के द्वारा बनाया गया। आप चाहें तो पाँच इंची का जोड़ाई के द्वारा भी बना सकते हो। अगर आप ढलाई के द्वारा बनाते हो तो इसका जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो आपका ज़्यादा है वो लग सकता है। तो देखिए ऊपर में भी आप देख सकते हो कि जो यहाँ पे बीम लगाया गया है वो बिल्कुल सीधा लगाया गया है, वहाँ पे स्लोप डिज़ाइन बिल्कुल भी नहीं दिया गया है। जबकि आप नीचे वाला तला में देखें तो जो छज्जा निकाला गया था वहाँ पे स्लोप डिज़ाइन के साथ यहाँ पे बीम आप देखे थे। उसके जस्ट ऊपर चलते हैं तो आप देख सकते हो कि जो कॉलम का नीचे से डिज़ाइन लगाया गया है उसे भी आप देख सकते हो कि उसके अगल बगल में खाली जगह है जहाँ पे स्टेनलेस स्टील का रेलिंग का प्रयोग किया जाएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से इस घर का फ्रंट भी हुआ है, जिसके कारण इस घर का लुक कई गुना तक बढ़ जाता है। आप देखोगे तो कुछ भी ज़्यादा एक्स्ट्रा काम कर नहीं यहाँ पे किया गया, सिर्फ जो भी काम किया गया अच्छे तरीक़े से किया गया है। चलिए देखते हैं कि और भी क्या इसमें खासियत है। देखोगे यहाँ पे तो आपको तीन रिंग देखने को मिलेगा। आप अच्छे तरीके से इस रिंग के बारे में समझ पाओ, इसके लिए मैं आपको दूसरा एंगल से दिखाना चाहता हूँ, दूसरे तरफ से दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हो कि लगभग दो से ढाई फीट का जो डाया होता है उसके अनुसार आप ले सकते हो बीच वाला रिंग, और जो नीचे वाला रिंग है उसका साइज वो छोटा रख सकते हो, एक फीट के आसपास का डाया इसका रख सकते हो। तो इस तरीका से इस घर को बनाया जा रहा है। पहले भी जब इसका ब्रिक वर्क हुआ था तो मैंने इसके लिए वीडियो बनाया हुआ पहले से, आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं और भी ज़्यादा आइडिया इस डिज़ाइन से आप लगा सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक आप लोग के लिए दे दिया हूँ। तो दोस्तों जैसे ही कलर का काम कंप्लीट होता है मैं आप लोग के लिए स्पेशल वीडियो लेकर लाऊंगा और इस घर का वॉकथ्रू और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट का वीडियो भी जल्द ही आने वाला है। देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए एक से बढ़कर एक घर बनाने से संबंधित वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।